नमस्कार, मैं हूँ Manmohan Bhatt. आज हम वेतन भोगी कर्मचारियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण खबर पर चर्चा करने जा रहे हैं। अप्रैल 2021 से तमाम वेतन भोगी कर्मचारियों को कम तनख्वाह मिलेगी। ये बात जरूर नोट कर लीजिए। अगले अप्रैल 2021 से तमाम लोगों को तनख्वाह कम मिलेगी। जी हाँ, ये बहुत महत्वपूर्ण है। केंद्र सरकार एक ऐसे बिल को लाने जा रही है जिससे आपकी तनख्वाह में कटौती हो जाएगी। ये कटौती क्यों होगी, इस पर भी हम आगे चर्चा करेंगे। वास्तव में केंद्र सरकार एक ऐसे wage bill को इंट्रोड्यूस करने जा रही है जिससे आपका प्रोविडेंट फंड ज्यादा कटे। जी हाँ, आपका प्रोविडेंट फंड ज्यादा कटे, यानी कि अगर प्रोविडेंट फंड ज्यादा कटेगा तो आपके हाथ में आने वाली तनख्वाह में थोड़ी कटौती होगी। हालाँकि ये आप ही का पैसा है जो प्रोविडेंट फंड में जमा होगा। इसकी एक खास वजह भी है, इस वजह पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण खबर इसलिए है क्योंकि सीधा-सीधा आपका जो सामाजिक सुरक्षा है उस पर यह बिल असर डालने वाला है। नए wage bill के लागू हो जाने के बाद कोई भी कंपनी अपने कर्मचारियों को जो तनख्वाह देती है उसमें अलाउंसेस 50% से ज्यादा नहीं हो सकेंगे। जी हां, जो अलाउंसेस हैं वो बेसिक के 50% से ज्यादा नहीं हो पाएँगे। आपको यह जानकारी होगी ही कि जो प्रोविडेंट फंड कटता है वो basic salary के आधार पर ही तय किया जाता है। तो आपका जो कंट्रीब्यूशन होगा वो basic salary का ही होगा आने वाले 2021 से। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बिल है जिसको अब केंद्र सरकार इंट्रोड्यूस करेगी और लागू करने की पूरी तैयारी में है। जो कंपनियाँ अपने कर्मचारियों का प्रोविडेंट फंड का एक हिस्सा अपनी तरफ से जमा कराती हैं, उनकी बैलेंस शीट इस बिल के लागू होने के बाद निश्चित रूप से बिगड़ सकती है। लेकिन ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि हाल फिलहाल के कुछ वर्षों में CTC एक टर्म आया है जिसको cost to company कहा जाता है, और जो वेतन भोगी कर्मचारी होते हैं वो अपना अंश जो प्रोविडेंट फंड में देते हैं उतना ही प्रोविडेंट फंड कंपनी को भी देना होता है। लेकिन कंपनी वो तमाम प्रोविडेंट फंड की राशि उस कर्मचारी की तनख्वाह से ही प्रोविडेंट फंड में जमा करती है। तो ये एक महत्वपूर्ण या दिलचस्प बात होगी wage bill में देखने की कि जो अंशदान वाला कॉलम है या अंशदान वाला जो हिस्सा है उसमें कंपनियों की भागीदारी किस तरीके से सुनिश्चित की जाएगी। धन्यवाद।